राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत अब तक देश में 107 करोड़ 29 लाख से ज्यादा कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि पिछले 24 घंटों के दौरान 41 लाख से ज्यादा कोविड टीके लगाए गए। इसी दौरान करीब 12,000 नए मामलों की पुष्टि हुई है। वर्तमान में डेढ़ लाख से ज्यादा मरीजों का इलाज चल रहा है। ये संख्या दो सौ बावन दिनों में सबसे कम है। स्वस्थ होने की दर अठानवे प्रतिशत से ज्यादा हो गई है। कल चौदह हजार एक सौ उनसठ मरीज स्वस्थ हुए। अब तक तीन करोड़ सैंतीस लाख मरीज ठीक हो चुके हैं। संक्रमण की दैनिक दर एक प्रतिशत से कुछ ज्यादा है। देश में अब तक इकसठ करोड़ बारह लाख से ज्यादा नमूनों की जांच की गई है। कल दस लाख अड़सठ हजार से ज्यादा नमूनों की जांच की गई। केंद्र सरकार ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अब तक 114 करोड़ से ज्यादा कोविड टीके निःशुल्क उपलब्ध कराए हैं। मंत्रालय ने बताया है कि इस समय 14 करोड़ अड़सठ लाख से ज्यादा कोविड टीके सरकार के पास उपलब्ध हैं। इधर राज्य में कल कोरोना के 22 नए मरीज मिले। रायपुर और महासमुंद में एक एक मरीज की मौत होने का समाचार है। वहीं 16 जिलों में कल कोरोना का एक भी मरीज सामने नहीं आया है।